Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं आपकी class 8th का chapter number 1 Crop Production and Management irrigation, इसका हम पार्ट पढ़ने वाले हैं। So all living beings need water to live, यानी कि हर एक लिविंग बीइंग को ऑब्वियसली पानी की ज़रूरत है रहने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए। Water is important for proper growth and development. Water important है हमारी प्रॉपर ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए। Water is absorb by the plant roots. Water plant root के रूट्स के द्वारा एब्जॉर्ब किया जाता है। Along with water mineral and fertilizers are also absorb. अब प्लांट की रूट्स जो है वो क्या करती हैं, पानी के साथ साथ मिनरल्स और फर्टिलाइजर्स को भी एब्जॉर्ब करती हैं। प्लांट्स में करीबन नाइन्टी जो परसेंट, नब्बे परसेंट प्लांट्स में क्या होता है, पानी होता है, right. So water is essential because germination of seeds does not take place under dry condition. Water ज़रूरी है क्योंकि सीड्स का जर्मिनेशन जो है ना वो ड्राई कंडीशंस में यानी कि सूखी कंडीशंस में नहीं होता है। Nutrients dissolved in water are transported to each part of the plant. तो न्यूट्रिएंट जो होता है ना वो जो पानी में मिल जाता है वो प्लांट के हर एक पार्ट पे पहुंचाया जाता है। Water also protects the crop from both frost and hot air current. तो, अ, जो वाटर है वो क्या करता है, क्रॉप को, अ, मतलब बैड वेदर एंड क्लाइमेट से भी बचाता है। To maintain the moisture of the soil for healthy crop growth fields have to be watered regularly. अब अपनी सॉइल की, अ, मॉइस्चर यानी कि नमी को बढ़ाए रख, बरकरार रखने के लिए और क्रॉप को हेल्दी, उसकी हेल्दी ग्रोथ के लिए हमें अपने फील्ड्स को रेगुलरली पानी देना पड़ता है, देना बल्कि चाहिए। तो the supply of water to crops at regular interval is called irrigation. तो इरिगेशन क्या होता है, irrigation is nothing but supply जब हम करते हैं अपनी क्रॉप्स को पानी और रेगुलर इंटरवल्स पे, वही होता है irrigation. So the time and frequency जो होती है इरिगेशन की वो क्रॉप से क्रॉप पे वेराई करती है, सॉरी सॉइल से और सॉइल पे वेराई करती है, ठीक है। और सॉइल से सॉइल पे वेराई करती है, क्रॉप से क्रॉप पे वेराई करती है और सीजन पे सीजन, सीजन से सीजन पे, कि अगर सीजन विंटर का है तो हम पानी कम देते हैं, ठीक है। और अगर सॉइल, सॉइल पे भी वेराई करती है, क्रॉप पे भी वेराई करती है, क्योंकि क्रॉप पैडी वाली ज़्यादा पानी यूज़ करती है, पैडी वाली क्रॉप, और दूसरी क्रॉप्स कम पानी यूज़ करती हैं। तो यही है कि क्रॉप जो पानी इरिगेशन है हमारी, उसकी टाइम और फ्रीक्वेंसी क्रॉप, सॉइल और सीज़न पे डिपेंड करती है। समर्स में फ्रीक्वेंसी पानी की देने की हायर होती है क्योंकि इंक्रीज जो हमारी इवेपोरेशन होता है पानी का वो बहुत ज़्यादा जल्दी होता है, ठीक है, इसलिए हमें पानी ज़्यादा, अ, रेग-, बहुत ज़्यादा देना पड़ता है अपने प्लांट्स को समर्स में। इरिगेशन के सोर्सेज क्या हैं, हम वेल से भी इरिगेशन कर सकते हैं, tubewell, pond, lake, river, dam और कैनाल्स। ये है कुछ इरिगेशन के प्रस-, अ, मतलब तरीके, ठीक है। अब हम देखते हैं ट्रेडिशनल मेथड ऑफ इरिगेशन।
The water available in wells, lakes and canals is lifted up by different methods in different region for taking into the field. तो पानी जो होता है हमारे वेल्स में, लेक्स में, कैनाल्स में, उसको ऊपर लाया जाता है बहुत अलग अलग मेथड्स का यूज़ करके अलग अलग रीजन्स में, ठीक है, जिससे उस पानी को फील्ड्स में लाया जा सके। कैटल या फिर ह्यूमन लेबर जो है इस मेथड्स में आ, में यूज़ होते हैं। तो ये मेथड्स सस्ते होते हैं और कम एफिशिएंट होते हैं। ट्रेडिशनल वेज है मोट हो गया जिसको हम पुली सिस्टम बोलते हैं, चेन पंप हो गया, और हो गया हमारा ढेकली और राहत यानी कि leveller lever system lever system, right. Pumps जो हैं वो कॉमनली पानी ऊपर लाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। डीजल, बायोगैस, इलेक्ट्रिसिटी और सोलर एनर्जी इन पंप्स को चलाने में यूज़ में आती है, ठीक है। आगे हम लोग बोल देखते हैं मॉडर्न मेथड जो होते हैं इरिगेशन के, उनको देखते हैं। तो मॉडर्न मेथड जो होते हैं इरिगेशन के, उससे क्या होता है, पानी इकोनॉमिकली ऊपर आता है। अब हम लोग देखते हैं कुछ तरीके, मेथड्स क्या है पानी मतलब इरिगेशन के। तो स्प्रिंकलर सिस्टम हो गया, ये जो सिस्टम है ये ज़्यादा यूज़फुल है अनइवन यानी कि जो इस तरीके के अनइवन ऊबर खाबड़ लैंड होती है उसमें स्प्रिंकलर सिस्टम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहाँ पर पानी इतना अवेलेबल नहीं होता है sufficient. The perpendicular pipes having rotating nozzles on top, perpendicular मतलब बिल्कुल जो बिल्कुल ऐसे पाइप्स होते हैं, ठीक है, उनमें क्या होता है ऊपर नोजल्स लगा हुआ होता है, रोटेटिंग नोजल्स होते हैं जो कि मेन पाइपलाइन से जुड़े हुए होते हैं, है ना। तो जब वाटर जो है उसमें मेन प्रेशर के साथ जब वाटर को हम फ्लो करने देते हैं तो बहुत ज़्यादा तेज उन रोटेटिंग नोजल्स में से पानी स्प्रिंकल हो जाता है, ठीक है। तो स्प्रिंकलर स्प्रिंकलर जो है वो हमारी लॉन्स के लिए, जो कॉफ़ी प्लांटेशन होते हैं, दूसरी कुछ क्रॉप्स के लिए भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सेकेंड is drip system. इस सिस्टम में जो है वाटर बिल्कुल ड्रॉप बाय ड्रॉप बिल्कुल रूट्स के पास जो है गिरता है, ठीक है, तो इसलिए इसका नाम भी ड्रिप सिस्टम है। ये बेस्ट टेक्निक है plant fruits, fruit plants, gardens और ट्रीज़ को पानी देने की। वाटर बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है क्योंकि वो ड्रॉप बाय ड्रॉप सीधा रूट्स के पास गिरता है। It is a boon in regions where availability of water is is poor. Okay so यहाँ पर देखिए वाटर जो है इसमें बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होता है। आ, आगे दिया है कि it is a boon in regions where availability of water is poor. ये ऐसी जगहों में मतलब उनके लिए बून है जहाँ पर पानी की कमी होती है, यानी ये बून एक तरीके से बोल सकते हैं आशीर्वाद है, ठीक है, क्योंकि जब जहाँ पे पानी की कमी है तो वहाँ पर ड्रिप सिस्टम बहुत ज़्यादा यूज़फुल है। तो प्रोटेक्शन फ्रॉम वीड्स, अब हम लोग देखते हैं वीड्स क्या होते हैं ये भी देखेंगे, और उनसे प्रोटेक्शन कैसे हम अपने प्लांट्स को प्रोवाइड कर सकते हैं ये भी देखते हैं। तो बूझा और पहेली जो है वो पास की वीट फील्ड में गए, उन्होंने वहाँ पर देखा कुछ प्लांट्स जो दूसरे ग्रो, कुछ प्लांट्स अच्छे से वीकली ग्रो, मतलब देखिए उन्होंने वहाँ पर क्या देखा नर्सरी में कि कुछ प्लांट जो थे वो दूसरे प्लांट्स के साथ आ, मतलब ग्रो कर रहे थे, ठीक है, वीट प्लांट्स के साथ। तो यहाँ पर अब बोला है कि जो वीट प्लांट्स के साथ ही जो दूसरे प्लांट्स ग्रो कर रहे थे, क्या उनको कुछ पर्पजली बोया गया था? तो जो फील्ड में ना दूसरे अनडिजायरेबल सॉरी प्लांट्स भी होते हैं अनडिजायरेबल प्लांट जिसको हम नहीं बोना चाहते, लेकिन वो नेचुरली क्रॉप के साथ ही उग जाते हैं। तो ऐसे अनवांटेड प्लांट्स को हम लोग बोलते हैं वीड्स, ठीक है। तो जो वीड्स का हम रिमूवल के रिमूवल को हम लोग बोलते हैं वीडिंग। वीडिंग जो है वो बहुत ज़्यादा नेसेसरी है क्योंकि वीड जो है, अब देखिए मैंने जैसे आपको बताया था ओवर क्राउडिंग में वही होता है, जैसे कंपटीशन रहता है crop, space, light, nutrients, water सब के लिए। उसी तरीके से अगर वीड्स भी हमारे क्रॉप के साथ ऐसे उग जाएँगे तो न्यूट्रिएंट्स सारे तो वीड्स ही ले लेंगे, सारी स्पेस, सारी लाइट, वाटर, सब न्यूट्रिएंट्स, मिनरल सब तो वीड्स के पास ही चली जाएगी। फिर हमारी क्रॉप प्लांट के पास क्या रहेगी? तो वीड्स की वजह से फिर हमारी क्रॉप प्लांट सूख जाती है। तो thus they affect the growth of the crop, तो उससे वो क्रॉप क्रॉप की ग्रोथ पे भी बहुत ज़्यादा अफेक्ट डालती है। तो कुछ वीड्स जो है हार्वेस्टिंग यानी कि कटाई के दौरान भी बहुत ज़्यादा इंटरफेयर कर सकते हैं बहुत, और कुछ वीड्स एनिमल्स के लिए और हमारे हम इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा जहरीले हो सकते हैं। आगे है farmer adopt many ways to remove weeds and control their growth. तो फार्मर्स क्या करते हैं, बहुत सारे तरीके अपनाते हैं जिससे कि वीड्स की ग्रोथ कंट्रोल हो सके और उनको हटाया जा सके। टिलिंग जो है सोइंग से क्रॉप्स को सो, बोने से पहले टिलिंग जो है उससे क्या होता है, वीड्स उखड़ जाती हैं जड़ से और वो मर जाती हैं, फिर वो बाद में सूख के सॉइल में फिर से मिल जाती हैं। वीड्स को वीडिंग का यानी कि या फिर वीड्स के रिमूवल का परफेक्ट टाइम क्या होता है कि देखिए फ्लावर्स से क्या होता है ना, बीज बनते हैं, बीज से क्या होता है और ऐसे उसके जैसे पौधे उगते हैं। तो इससे पहले कि जो हमारे वीड्स है, हमारी घास फूस है, उसमें फ्लावरिंग हो, फूल बने, उससे पहले कि उसमें बीज है, बीज आए, उससे पहले ही हमें वीडिंग कर देनी चाहिए, वीड्स को हटा देना चाहिए। मैनुअल रिमूवल जो है उसमें physical removal of weeds by uprooting और कटिंग। तो हम लोग वीडिंग कैसे कर सकते हैं, उनको या तो जड़ हाथों से ही जड़ से उखाड़ सकते हैं या फिर हम उसको बिल्कुल ज़मीन के पास से हम उसको काट सकते हैं टाइम टू टाइम, तो वो हम खुरपी की हेल्प से कर सकते हैं। और सीड ड्रिल जो है वो उससे भी हम लोग वीड्स को अपरूट जड़ से उखाड़ सकते हैं। वीड्स जो हैं उसको हम लोग कुछ केमिकल्स की हेल्प से कंट्रोल कर सकते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं वीडिसाइड्स। तो वो केमिकल जो वीड्स की ग्रोथ को कंट्रोल करते हैं या फिर बिल्कुल स्टॉप कर देते हैं उनको हम लोग बोलते हैं क्या चीज़, वीडीसाइड्स, राइट। तो जैसे कि हो गया टू फोर डी, तो ये क्या करते हैं, हमारी फील्ड्स में हम इनको स्प्रे करते हैं जिससे कि वीड्स मर जाएं। ये क्रॉप्स को कोई डैमेज नहीं करते हैं और जो वीडिसाइड्स होते हैं उसको हम लोग पहले बहुत सारे पानी में मिलाते हैं फिर उनको स्प्रेयर की हेल्प से स्प्रे करते हैं, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, ठीक है। अब आगे है ऑलरेडी मेंशन, देखिए पहले बूझो क्या पूछता है कि क्या वीडिसाइड्स का कोई जो इंसान उस स्प्रेयर कर स्प्रे कर रहा है वीडिसाइड्स को, क्या उनका पर्सन की कोई हेल्थ पे अफेक्ट पड़ेगा? तो एज ऑलरेडी मेंशन मेंशन है कि वीडिसाइड जो है उसको हम वेजिटेटिव ग्रोथ से पहले ही हम उस वेजिटेटिव ग्रोथ यानी कि पौधों में फ्लावरिंग या फिर बीज आने से पहले ही, सीड की फॉर्मेशन से पहले ही हमें उसको स्प्रे करना चाहिए, ठीक है। तो स्प्रेइंग ऑफ वीडिसाइड जो है उससे क्या होता है, फार्मर की हेल्थ पे भी थोड़ा बहुत अफेक्ट पड़ सकता है। तो इसलिए हमें कि, इन ऐसे केमिकल्स को बहुत ज़्यादा केयरफुल यूज़ करना चाहिए। उनको कभी भी मतलब हमेशा जो भी स्प्रे कर रहा है उसको अपनी नोज़ को कवर रखना चाहिए और माउथ को कपड़े की हेल्प से कवर रख के, कवर मतलब रखना चाहिए। हार्वेस्टिंग हम लोग देख लेते हैं अब। हार्वेस्टिंग क्रॉप की इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा टास्क है, इंपॉर्टेंट टास्क है क्रॉप की हार्वेस्टिंग करना भी। तो जो जब हमारी क्रॉप अच्छे से मैच्योर हो जाती है, बड़ी हो जाती है, ठीक है, उसके बाद जब हम कटिंग करते हैं उस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग्स में क्रॉप या तो उखाड़ी जाती है या फिर काटी जाती है ज़मीन के पास से। तीन से चार महीने ले लेते हैं सीरियल क्रॉप क्रॉप को मैच्योर होने में। हार्वेस्टिंग हमारी कंट्री में या फिर तो सिकल की हेल्प से की जाती है या फिर मशीन जिसको हम हार्वेस्टर बोलते हैं उसकी हेल्प से। हार्वेस्टेड क्रॉप में जो ग्रेन जो होता है उसको हम लोग हमें शाफ्ट चैफ से अलग करना पड़ता है, ठीक है। इस प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं थ्रेशिंग। ये किससे होता है? कंबाइनर की हेल्प से होता है, ठीक है, और थ्रेशर की भी हेल्प से होता है। यानी कि जो भूस होता है उसको हम लोग बीज से जब अलग करते हैं उसको हम लोग थ्रेशिंग बोलते हैं। आगे है फार्मर्स जिनकी कम होल्डिंग्स होती है, कम ज़मीन होती है, वो वो विनोइंग ग्रेन और चैफ को अलग करने के लिए विनोइंग प्रोसेस का यूज़ कर सकते हैं। आपने इसके बारे में क्लास सिक्स में भी पढ़ा होगा। हार्वेस्ट फेस्टिवल्स के बारे में देख लेते हैं। तो तीन से चार महीनों के बाद, हाँ, तीन से चार महीनों के हार्ड वर्क के बाद एक दिन आता है हार्वेस्टिंग का। जो अ, मतलब गोल्डन फील्ड्स जो होते हैं, जब पक जाती है हमारी क्रॉप तो गोल्डन जाते हैं फील्ड्स, ठीक है, जिसमें अ, जो खड़ी हुई क्रॉप के जो गोल्डन फील्ड्स हैं जो कि ग्रेन से लदे हुए हैं, वो फार्मर्स बड़े खुश हो जाते हैं उन्हें देख के, ठीक है। तो जो कि मतलब उन्होंने जो पिछले मौसम में उन्होंने इतनी मेहनत की है वो आज रंग लाई है इस तरीके से। तो अब इतनी खुशी की जो चीज़ें हैं उन वो मनाई भी जाती है पूरे इंडिया में, आदमी और औरत सेलिब्रेट करते हैं इस ग्रेट एंथुसियाज्म को। स्पेशल फेस्टिवल्स मनाए जाते हैं लाइक पोंगल, बैसाखी, होली, दिवाली, नवान्न, बिहू, ये हार्वेस्टिंग फेस्टिवल्स होते हैं। अब हम लोग देखते हैं, हमने पौधे भी आ, सारे प्रोसेसेस कर लिए, प्रोडक्ट हम अपनी Crop Production पूरी कर ली। अब भाई उन्हें घर में एक कोने में थोड़ी ना रखेंगे, क्या करेंगे हम उसको स्टोर करेंगे। कैसे स्टोर करेंगे, कहाँ स्टोर करेंगे, हम लोग देखते हैं। Storage of produce is an important task. तो जो हम लोगों ने प्रोड्यूस किया है उसको स्टोर करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टास्क है। अगर हार्वेस्टेड ग्रेन जो हैं, अगर मतलब उन्हें लॉन्ग टाइम तक रखना है, उनको सेफ रखना है, होना चाहिए मॉइस्चर, नमी से, कीड़ों से, रैट्स से, माइक्रो ऑर्गेनिज्म से सेफ रखना चाहिए अगर हमें उन्हें बड़े टाइम तक रखना है तो। अगर फ्रेशली हार्वेस्टेड सीड्स या फिर ग्रेन्स को अगला हम लोग बिना सुखाए रख देंगे तो उसमें अटैक हो सकता है ऑर्गेनिजम्स का, ठीक है, जो कि जर्मिनेट नहीं होंगी। तो क्योंकि क्या होता है ना, हार्वेस्टेड बिल्कुल फ्रेशली हार्वेस्टेड क्रॉप में थोड़ी बहुत मॉइस्चर आई मॉइस्चर होता है और मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए स्टोर करने से पहले हमारे सीड में या फिर जो भी हमारा है, ठीक है, ग्रेन में।
हेंस बिफोर स्टोरिंग देम, इसलिए हमें स्टोर करने से पहले ग्रेन्स को प्रॉपरली सन की रोशनी में सुखा लेना चाहिए, जिससे कि उनका मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाए, राइट। तो ये इससे क्या होता है, इंसेक्ट, पेस्ट, बैक्टीरिया, फंगाई, इनका अटैक नहीं होता हमारी उस पे, ग्रेन्स पे। तो ये है सिलोज जिसमें हमारे ग्रेन्स जो हैं स्टोर किए जाते हैं। तो फार्मर्स क्या करते हैं, स्टोर करते हैं ग्रेन्स को जूट बैग्स में या फिर मेटल के बड़े बड़े बिन्स में। तो लार्ज स्केल जो होती है ग्रेन्स की स्टोरेज वो सिलोज में होती है और ग्रेनरीज में होती है, जिससे कि वो पेस्ट से, रैट से, इंसेक्ट से बच के रहें, बचे रहें, ठीक है। तो सूखी नीम की पत्तियाँ यूज़ की जाती हैं फूड ग्रेन्स को स्टोर करने में घर के घर पे। घर पे तो हम लोग केमिकल्स नहीं लाएँगे, तो हम क्या करते हैं, जो बड़े मेटलिक बिल्स बिन होते हैं, काफ़ी आप में से काफ़ी लोगों के घर में होंगे, ठीक है, तो उसमें नीम की पत्तियाँ डाली जाती हैं, सूखी हुई नीम की पत्तियाँ डाली जाती हैं, ठीक है, जिससे कि उसमें मतलब किसी भी चीज़ का अटैक ना हो, लाइक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है, फुई, ये सब ना हो जाए। तो ये इस सबसे प्रोटेक्ट करने के लिए सूखी नीम की पत्तियाँ डाली जाती हैं। First storing large quantity of grain, grain की बड़ी क्वांटिटी को स्टोर करने के लिए हम उनको बड़े बड़े गोदाम्स यानी कि गोडाउन्स में स्टोर करते हैं और फिर कुछ स्पेशल केमिकल ट्रीटमेंट्स यूज़ किए जाते हैं, कुछ स्पेशल केमिकल्स यूज़ किए जाते हैं जिससे कि वो पेस्ट और माइक्रो ऑर्गेनिज्म से हम उसको बचाए रखें, राइट। आगे है after completing this table, table में क्या था, आपको यहाँ पर लिखना है फूड, कुछ फूड के बारे में और वो कहाँ से आते हैं, उनके सोर्सेज लिखने हैं। तो इस टेबल को कंप्लीट करने के बाद आप लोगों ने देखा होगा कि प्लांट्स और एनिमल्स की तरह ही, मतलब लाइक प्लांट्स और animals also provide us with different kinds of food. Plants और एनिमल्स हमें बहुत अलग अलग तरीकों के फूड प्रोवाइड करते हैं। कुछ people, many people living in the coastal areas consume fish as a major part of their diet. जो लोग कोस्टल यानी कि जो मतलब जैसे नदी किनारे वाले जो लोग रहते हैं वहाँ पर कि जो लोग होते हैं वो अपनी मेजर डाइट जो होती है, मेजर डाइट का पार्ट क्या होता है, फिश। मतलब फिश तो वो जनरली खाते रहते हैं, ठीक है। तो प्रीवियस क्लासेस में आप लोगों ने पढ़ा है फूड जो हमें प्लांट से मिलता है। तो we have just seen that the process of crop production involves a number of steps like selection of seed, sowing etcetera. तो हमने अभी अभी देखा कि क्रॉप को प्रोडक्ट करने के लिए बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, लाइक सीड्स हो गए, सीड्स को सेलेक्ट करना, सोइंग और बहुत सारे एटसेट्रा। सिमिलरली एनिमल्स जिनको हम घर में पालते हैं या फिर फार्म्स में पालते हैं, उनको भी हमें प्रॉपर फूड, शेल्टर और हमें केयर प्रोवाइड करनी होती है। तो जब हम एनिमल पालते हैं लार्ज स्केल पर तो उसको हम लोग बोलते हैं एनिमल हस्बेंड्री, राइट। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। अब अ, मिलते हैं अपनी चैप्टर टू की वीडियो में। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। Thank you so much. और अगर आपको कोई भी क्वेरी है then feel free to ask in comment section below. Bye bye.